जी हाँ दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए दूसरे वनडे मुकाबले में भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों की कमर तोड़कर रख दी है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले श्रेयस अय्यर ने शतक जड़कर और उसके बाद शुभमन गिल ने शतक जड़कर ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों की जमकर धुलाई की और ऑस्ट्रेलिया की टीम की पूरी तरह दहशत में आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, किस प्रकार से श्रेयस अय्यर और शुभमन गिल ने शतक जड़कर ऑस्ट्रेलिया टीम के परखच्चे उड़ाए और दोहरे वनडे में भारत की जीत पक्की कैसे की, दिखाएंगे इस पूरे मुकाबले की हाईलाइट video. इसलिए दोस्तों video को पूरा देखिए। तो चलिए दोस्तों, आज की video स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप भारत के शेरों के शतक से खुश हैं तो हमारी इस video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। सबसे पहले आप सभी को बता दें कि 3 मैचों की सीरीज का यह दूसरा मुकाबला है। जब दोस्तों टॉस का समय हुआ तो सिक्का ऑस्ट्रेलिया टीम के पक्ष में गिरा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से कप्तानी ऑस्ट्रेलिया टीम के बल्लेबाज स्टीव स्मिथ संभाल रहे थे। आपको बता दें कि पहले वनडे मुकाबले की कप्तानी पैट कमिंस ने संभाली थी, जबकि आज के मुकाबले में पैट कमिंस प्लेइंग 11 से बाहर थे। आज टॉस के समय सिक्का स्टीव स्मिथ के पक्ष में गिरा और स्टीव स्मिथ ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला लिया था। इस मुकाबले में भारतीय टीम को बल्लेबाजी करने का न्योता दिया। आज के मुकाबले में भारतीय टीम में एक बदलाव देखने को मिला। कप्तान लोकेश राहुल ने जसप्रीत बुमराह को आराम देकर उनकी जगह प्रसिद्ध कृष्णा को भारतीय प्लेइंग 11 में खेलने का मौका दिया। आप सभी को बता दें कि जसप्रीत बुमराह किसी निजी कारणों की वजह से मुकाबले में शामिल न हो सके। वही दोस्तों, टॉस हारने के बाद भारतीय की टीम की तरफ से मुकाबले में फिर से शुभमन गिल के साथ गायकवाड़ बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर आए। और दोस्तों आपको बता दें कि मैदान पर आते ही दोनों बल्लेबाजों ने अपने बल्लेबाजी का नजारा पेश किया और ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से पहला ओवर करने के लिए जजे जॉनसन आए और ऋतुराज गायकवाड़ ने अपनी पहली गेंद पर चौका जड़कर शानदार अपनी पारी की शुरुआत और पहले ही ओवर में भारतीय टीम ने 13 रन बटोर लिए थे। वहीं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की तरफ से दूसरा ओवर करने के लिए मैदान पर जस हेजलवुड सामने आए और 1 रन देकर अपनी अच्छी शुरुआत की। लेकिन उसके बाद दोस्तों जब चौथे ओवर में फिर से हेजलवुड आए तो उसने गायकवाड़ को बहुत परेशान किया और चौथे ओवर की चौथी गेंद पर गायकवाड़ को आउट कर भारतीय टीम को पहला झटका दे दिया। जबकि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले वनडे मुकाबले में अर्धशतक मारने वाले गायकवाड़ आज कुछ खास कर न पाए और 12 गेंदों का सामना कर 8 रन ही बना पाए। इसके बाद पेविलियन लौट गए और गायकवाड़ के आउट होने के बाद तीसरे नंबर पर श्रेयस अय्यर बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर आए और श्रेयस अय्यर ने मैदान पर आते ही ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ानी शुरू कर दी। जब दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से पांचवा ओवर करने के लिए जो जॉनसन आए तो श्रेयस अय्यर ने 2 चौके जड़कर ऑस्ट्रेलिया टीम को घुटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया। आप सभी को बता दें कि श्रेयस अय्यर ने 11 चौकों और 3 छक्कों की मदद से शतकीय पारी खेलकर ऑस्ट्रेलिया टीम की धुलाई की और उसके बाद सीम अबोट की गेंद पर एम शॉर्ट के हाथों कैच आउट हो गए। और उसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए कप्तान के एस राहुल आए और अपने बैट से अर्धशतकीय पारी खेलकर 3 चौकों और 3 छक्कों की मदद से 52 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। और उसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए सूर्य कुमार यादव आए और मैदान पर आते ही उन्होंने अपने बल्लेबाजी का कोहराम शुरू कर दिया और ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों की कमर तोड़कर रख दी और लगातार लगातार कैमरन ग्रीन को 4 छक्के जड़कर मैच में रंग भर दिया। और शुभमन गिल के शतकीय पारी की मदद से भारतीय टीम ने 400 रनों का एक विशाल स्कोर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खड़ा कर दिया, जिसे चेस करना ऑस्ट्रेलिया के लिए एक मुसीबत बन गई। अगर हमारी video पसंद आई हो तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।